हाई फ्रेंड्स मैं हूँ अभिषेक आज मैं आपको एक लैपटाप ओपन करके दिखा रहा हूँ एक्शुली यह कोई ओफिस्यल या फिर कोई टेक अन्बॉक्सिंग नहीं है यह मैंने पर्सनल ली उसके लिए आपने लैपटाप है ब्रैंड है ऐसूस 14 सीरीज इस टाइलिस है पोर्टेवल थिन लाइट लैपटाप है यह एंड 14 इंच इसकी डिस्पले है फुल एच डी रिजोलेशन है इसका आस्पेक्ट रेशियो 16-69 इसका और IPS लेबल पैनल लगा हुआ है और इसका जो मॉडल है यह एक्स 415EA-EB-372WS इसमें काफी अच्छे मिले हुए है लैपटाप के अंदर जैसे की आई 3 प्रोसेसर 11 जेनरेशन के साथ है यह मैंने घर के यूज के लिए लिए तो आई 3 जो है वो सफिसेंट है और इसके अंदर SSD प्रिंस्टॉल्ड है 256GB एंड वन टीवी का हार्ड डिस्क है तो इस पेस से लेके कोई सिकायत नहीं है और लाफटाप काफी चलने में ठीक है मैंने इसको काफी यूज करके देखा अभी और इस करूँगा आफ्टर बन मन्थ तू मन्थ जो उसका रिवीव होगा आपको करके दिखाएंगे यह फिंगर्पिंट सेंसर भी इसमें दिया हुआ है और अच्छा काम करता है जैसे मुबाइल पर काम करता है सेम बिंडू में भी काम कर रहा है काफी अच्छी बात है प्री स्टॉल्ड एक्सल है इसके अंदर बिंडू 11 है लाइफ टाइम के लिए इसमें कोई मतलब रिन्यू नहीं करनी पड़ेगी फाइल मेनेजर यह मैं आपको उपन करके दिखा रहा हूँ तो चीजें मतलब ज्यादा टाइम टेकिंग में टाइम लिए खुल रही है तो काभी अच्छा है और मैं टाइप करके देख रहा हूं यहां पर पूछ आईसे ही रेंडम कोई स्टूडेंट्स है या ओफिस परपस से अपना कोई बिजनेस है या फिर ओफिसल परपस के लिए लैप्टॉप भी लिया जा सकता है इसमें 8GB RAM इस्टॉल्ड है और 20GB तक आप इसको बढ़वा सकते हैं यह बात मैंने आपको सुरू में बताना भूल गया था इसकी कीमत की बात करें तो यह लैप्टॉप अपको 39,000 के आसपास पड़ेगा या 40,000 के आसपास फिलिप काड़ पे साइद को आपको आफर मिल जा है बहां पर भी यह लैप्टॉप अविलेबल है मैंने इस्टोर से लिया है न्यू डेली नेरू प्लेस से और आज आपका के लिए से तो किविलेग। झाल झाल